नमस्कार जी, मैं संध्या। ये देखिए फ्रेंड्स, जो मैं इससे पहले की वीडियो में आप लोगों ने देखा होगा कि मैं नेपाल से कुछ शॉपिंग करके लाई हूँ प्लांट्स की, तो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था। बस ये था कि कुछ कागज़ में रैप थे तो उस कागज़ों को मैंने आप लोगों से, आप लोगों को नहीं दिखाया। तो अभी मैंने कुछ चीज़ें ये कंटेनर कट के आए थे मेरे पास, पॉट खाली थे इस टाइप के, तो मैंने इतने सारे लगा दिए हैं। ये देखिए, ये ये सब लगा दिए हैं। और बाकी ये घना घना देख रहे होंगे, तो कुछ प्लांट मैं नहीं लगा पाई हूँ और इस तरीके के कागज़ में ये रैप थे, ये देखिए इस तरीके के कागज़ में। तो क्या था कि एक दिन में तो मैं नहीं इनको लगा पाऊँगी, तो और इस कागज़ में रहते तो ये फिर सूख जाते, ख़राब हो जाते। तो मैंने क्या किया कि एक ही मैं इस पॉट में मिट्टी भर के और इसको जो है सारे जो प्लांट्स है एक साथ मैंने इसमें दबा दिए, मिट्टी में दबा दिए। ये भी, ये भी और ये भी। इसमें तो केवल डहेलिया के ही हैं, ये देखिए। और एक डहेलिया का मैंने उस पॉट में लगा दिया है, इसमें केवल डहेलिया के। और दो ये मैं ग्लैडुलस नहीं सॉरी इसका नाम मैं भूल गई, उसके मैं प्लांट लेके मतलब ये लेके आई हूँ, बल्ब लेके आई हूँ। तो ये दो अब किस किस कलर के हैं ये मुझे नहीं पता है, तो ये मैं ले आई हूँ। और बाकी जो है इस तरीके से मैंने इसको मिट्टी में दबा दिया। अब धीरे धीरे मैं जैसे जैसे पॉट में अवेलेबल होगा और खाली होगा, अरेंजमेंट होगा उसका, तो मैं ऐसे धीरे धीरे लगाते रहूँगी। पिछले साल भी मैंने ऐसे किए थे, नेपाल से इतनी छोटी छोटी सी सैपलिंग लेकर आई थी और ऐसे मिट्टी में मैंने किसी गमले में, दो तीन गमले में दबा दिए थे। और फिर धीरे धीरे जैसे मेरे पास पॉट आते गए मैं उनको ग्रो करती गई। तो ये देखिए ये तीन में है और कुछ पॉली बैग में है, तो जो नीचे मैंने इंडोर सॉरी बाहर बैकयार्ड में रखे हुए हैं, तो कुछ पॉली बैग में है और कुछ ये हैं। तो पहले इस टाइप के जो थे इस इस वाले रैप में, मतलब इस पेपर में रैप थे, तो उनको पहले मैं लगाना पसंद करूँगी और लगा भी रही हूँ कि वो पहले मतलब ख़राब होने का उनका ज़्यादा डर है, क्योंकि छोटी छोटी सैपलिंग है, अगर रूट जो है ओपन हो जाएगी तो हवा लगेगा, सूख जाएगा। तो बाकी तो अब धीरे धीरे लगाऊँगी, एक दिन में तो नहीं लगेंगे इस तरीके से। और इसमें ये ज़िंदा भी रहेंगे और ग्रोथ भी अपनी करती रहेंगे। और बाकी ये सब मैंने लगा दिया है और इसमें पानी भी मैंने डाल दिया है। अब इसको मैं लेके जाऊँगी बैकयार्ड में, टेरिस पे हूँ और टेरिस से फिर बैकयार्ड में लेके जाऊँगी ताकि थोड़े बड़े हो जाएंगे, फिर इसको मैं टेरिस पे लेके आऊँगी। क्योंकि फिर वही है कि गिलहरियाँ नहीं छोड़ेंगी, सारा खा जाएंगी गिलहरियाँ, चूहे ये सब नहीं छोड़ने वाले, सब चट कर जाएंगे, तो सब मेरी मेहनत बेकार हो जाएगी। तो ये देखिए ये पूरे मैंने खाली कर लिए हैं। अब इनको वो उसमें डाल दूँगी, उसमें कंपोस्टिंग में, कंपोस्टिंग में इनको डाल दूँगी और इसको भी ले जाऊँगी नीचे और इनको धीरे धीरे मैं ग्रो करती रहूँगी। और जैसे जैसे ये बड़े होंगे आप लोगों के साथ से मैं शेयर करूँगी। और जो पॉली बैग वाले हैं तो उनको भी मैं इसके बाद ग्रो करूँगी। तो कुछ इस तरीके से ये दिख रहे हैं। और देखिए कितने छोटे छोटे से हैं और अभी से इनको पालते पोसते फिर बड़ा करेंगे, फूल आएंगे, किस किस कलर के फूल आएंगे वो देखने को मिलेगा, तो बहुत अच्छा लगता है ये चीज़। ये देखिए और बाकी मेरे Garden में कूड़ा कचरा फैला ही है, काम डेली का डेली चल ही रहा है। हाँ बस कल काम मैंने नहीं किया था, कल मैं चली गई थी, पूर्णिमा था, शरद पूर्णिमा तो थोड़ा सा पास के गाँव में चली गई थी, वहाँ मेला वगैरह लगता है और स्नान वगैरह करते हैं नदी में लोग तो वो थोड़ा सा एंजॉय करने चली गई थी और कल ही मैं चली गई थी नेपाल। तो सॉरी परसों परसों चली गई थी मैं नेपाल। तो फिर इस तरीके का है ये, अब धीरे धीरे साफ़ होगा ये ये लगते जाएँगे और ये कूड़ा कचरा फिर हटते जाएगा, क्योंकि ये पॉट फीलिंग में काम आता है तो काफ़ी हद तक तो मैंने हटा ही दिए हैं, बस थोड़े से और ये बचे हुए हैं। बाकी ये देखिए, और बाकी इस प्लांट में देखिए काफ़ी भर भर के फूल आ रहे हैं कुछ इस तरीके से। ये बहुत ही खूबसूरत लग रहा है, और जबकि बिना कोई केयर का है ये, जैसे और प्लांट को भी fertilizer डालती हूँ वैसे ही इनमें भी, इसमें भी fertilizer डाल देती हूँ। पानी तो इस टाइम नहीं डालूँगी, लेकिन पानी मैंने डाल दिया है इससे पहले, पानी डाल के फिर ये काम करने बैठी थी। पानी वानी का तो काम हो चुका है। और ये देखिए देसी रोज़ ये खिल रहे हैं। बाकी ये मिनी हिबिस्कस ये भी डेली खिलते जा रहा है। और ये देखिए सदाबहार ये भी खिल रहे हैं। बाकी इधर बिगोनिया वगैरह लगा रखा है मैंने हैंगिंग पॉट में, तो ये भी ठीक ठाक से चल रहे हैं। बाकी कोलियस का प्लांट मैंने आप लोगों से शेयर किया हुआ था, तो इसको भी मैंने ग्रो ग्रो कर दिया है और ये भी ठीक ठाक से चल रहा है। बाकी ये पर्सलेट पोर्चुलिका देखिए, ये अपने आप ही इस बकेट में गिर गया होगा, इसका छोटा सा पौधा, और नीचे लटक लटक के देखिए कितना खिल रहा है ये अपने आप ही, इसका कोई केयर नहीं, कोई कुछ नहीं। बाकी ये देखिए इसने तो वाइंडिंग जू ने तो बिल्कुल बास्केट को घेर ही लिया है, बिल्कुल दिख भी नहीं रहा है बास्केट, पूरा घना सा हो गया है। बाकी ये राखी बेल धीरे धीरे इसकी पत्तियाँ पीली हो रही हैं, ये देखिए, और धीरे धीरे ये डोरमेंसी में जा रहा है। ये देखिए नवंबर आ गया है, लेकिन उस हिसाब से ये फिर भी काफ़ी अच्छी इसकी ग्रोथ है और काफ़ी अच्छी मतलब अच्छे कंडीशन में है ये, एकदम से सूखा नहीं है ये। बाकी ये प्लांट खिलते जा रहा है और पत्तियाँ गिराते जा रहा है, क्योंकि अब इसका भी डोरमेंसी पीरियड स्टार्ट होने वाला है, क्योंकि ये बरसात में ही खिलता है, बरसात से खिलते खिलते नवंबर दिसंबर तक खिलता है, उसके बाद धीरे धीरे पत्तियाँ साथ के साथ गिराते जाता है। अब ये देखिए ये पत्तियाँ इसकी सूख रही हैं, ये ये पीली पड़नी है, अब ये गिराते जाएगा और डोरमेंसी में चला जाएगा ये देखिए। बाकी ये प्लांट लेकर आई थी मैं लिपस्टिक एग्लोनिमा को, तो इसको भी इस फ्लावर पॉट में मैंने ग्रो कर दिया, ये भी ठीक ठाक चल रहा है। ये अभी कुछ ही दिन में मैं इसको इंडोर में लेके चली जाऊंगी। और बाकी मनी प्लांट की बास्केट मैंने तैयार की थी, ये देखिए ये भी अच्छी चल रही है, तो इसको भी मैं ले जाऊंगी, जो मेरा एंट्रेंस गेट है मैं वहाँ पे इसको लगाऊंगी, इसलिए इसको मैं तैयार कर रही हूँ। और कुछ तो मैंने ये ग्रो कर रखे हैं, ये और ये, तो अब तो इनको मैं बाहर ही टांगूंगी। यहाँ पे थोड़ा शेड एरिया है, तो इसको जब मैंने इसमें लगाया था, रिपोर्ट किया था, तो मैंने शेड की मतलब वजह से यहाँ पे और उसको वहाँ पे टांग दिया कि थोड़ा मतलब ये इस्टेब्लिश हो जाए अच्छे से।
बाकी इस प्लांट को गिलहरी ने जो काटा था तो अब इसमें तो देखिए बर्ड आ ही रही हैं। ये एक्जोरा के प्लांट में, ये देखिए, ये बर्ड आ रही हैं और इधर फूल खिला हुआ है ये। और यहाँ से जो है, जहाँ से उन्होंने काटा था, यहाँ से ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। ये देखिए ये देखिए, ये बिल्कुल नई नई जो है सूट्स निकलने लग गई हैं। तो ये कुछ ही दिन में अपने आप को घना कर लेगा, लेकिन फिर दोबारा ना काटे तब तो। बाकी इधर गुलदाउदी के सारे प्लांट ठीक ठाक चल रहे हैं और ये मैंने पिंचिंग काफ़ी बार कर दी है, पहले से देखिए काफ़ी घने हो गए हैं ये। और जो इसको गिलहरियों ने काटा था, ये गेंदे के जो मैंने स्टेम लगाए हुए थे, तो ये भी इसमें भी नए नए सूट्स आने लग गए हैं। ये देखिए, ये नए नए सूट्स आने लग गए हैं। और बाकी ये कटिंग जब इसने भी पकड़ लिया है तो अब इन लोगों को सेपरेट करना है। काम तो बहुत करना है Garden में, लेकिन वही है कि समय बिल्कुल, दिन भी छोटा हो रहा है और टाइम बिल्कुल निकल कैसे जा रहा है पता ही नहीं लग रहा है। बाकी इस बास्केट में तो ये फूल खिलते ही जा रहे हैं, पहले से कम हो गए हैं लेकिन खिल रहे हैं। ये बेगम बहार का फूल आज एक खिला हुआ है, लेकिन बर्ड इसमें बहुत बनी हुई है, बहुत ही बर्ड आई हुई है इसमें। ये देखिए पूरा बर्ड से ये भरा हुआ है प्लांट मेरा। बाकी रोज़ प्लांट को मैं उस साइड से, उस साइड से इस साइड में ले आई हूँ, तो इनमें भी अब जो है ये फूल खिल रहे हैं और ये बर्ड देखिए आ रही हैं, दो ये बर्ड हैं और ये दो ये हैं, चार चार दिख रहे हैं और दो ये फूल खिले हुए हैं। और बाकी ये टाइगर रोज़ तो इसने तो कभी फूल देना बंद किया ही नहीं, चाहे वो छोटा खिले चाहे वो बड़ा खिले, ये खिलता ही जा रहा है और इसमें बर्ड जो है वो बनती ही जा रहे हैं। ये देखिए बाकी सब प्लांट ठीक चल चल रहे हैं। और ये देखिए येलो कलर का, इसमें एक ये बर्ड है और एक वो बर्ड है, बाकी एक वो बर्ड है और ये बर्ड है ये वाले, तो इसमें भी कई सारे बर्ड आए हुए हैं और अच्छा चल रहा है ये भी। और एक इस कलर का ये देखिए, ये देखिए आधी अधूरी खिली हुई कली ये, और इसमें भी ये फूल खिला हुआ है ये, तो ये प्लांट भी ठीक ठाक से चल रहा है। ये देखिए बाकी ये देखिए बोरफिया मिली, ये भी खिल रहा है। इसने गर्मियों में भी खूब फूल दिए, जाड़े वो सॉरी बरसात में भी फूल आए और इस टाइम भी देखिए फूल आ रहे हैं। और इसके कलर, इसका कलर देखिए कितना खूबसूरत आया हुआ है ये। और लगा किसमें है ये, इतनी सी बॉटल में केवल नॉर्मल पानी मिलता है इसको, वो भी पानी, पानी के लिए केवल इतना ही जगह है, कुछ पानी नीचे ही गिर जा रहा है, लेकिन ये खिल रहा है और अच्छा खासा चल रहा है। तो जल्दी इसको मैं कोई गमला प्रोवाइड कराऊंगी। ये देखिए बाकी ये, ये सिंगल पेटल के जो ये गे, गे, गेंदा है तो ये भी ठीक ठाक खिल ही रहे बेचारे, जैसे भी हैं छोटी सी पॉट में लगे हुए हैं, तो ये ठीक ठाक से तभी भी उस, जितना बड़ा पॉट है जिस हिसाब से उनको खुराक मिली उस हिसाब से ये ठीक ही चल रहे हैं। और बाकी ये देखिए गुलदाउदी, ये तो पॉली बैग में लगा हुआ है, ये देखिए पॉली बैग में लगा हुआ है।
बाकी ये गुलदाउदी देखिए, इसको भी मैंने कटिंग से लगाया था, ये इस कलर का है और ये कुछ दिन में खिल जाएगा ये ये। बाकी ये पॉली बैग में लगी हुई गुलदाउदी, ये देखिए, ये सब पॉली बैग में लगे हुए हैं, ये देखिए। और ये भी इसकी कटिंग मैंने लगाई थी, ये दो, एक ये एक ये ये भी ठीक ठाक चल रहा है। सूखना होता तो सूख जाता, कितना टाइम हो गया इसको। बाकी ये रियो की कटिंग मैंने लगाई थी, ये देखिए नई नई इसमें जड़ें भी बनने लग गई हैं। और ये तो गिलहरियों ने ही खा ली इसकी पत्तियाँ। तो बाकी ये भी ठीक ठाक चल रहा है। मनी प्लांट की मैंने कटिंग लगाई थी, ये भी ठीक चल रहा है। ये प्लांट भी मेरा ठीक चल रहा है और नई नई लीफ आई जा रही है, ये देखिए। ये बाकी इधर पुदीना देखिए, ये बिल्कुल ठीक चल रहा है। अब ये कुछ ख़राब नहीं हुआ है ये। और इसकी स्टेम देखिए, मैं अक्सर वीडियो में दिखाती रहती हूँ, ये देखिए कितनी लंबी स्टेम हो रही है ये, इतनी बड़ी सी। बस ये है कि जाड़े में इसकी पत्तियाँ छोटी हो जाएँगी, मरेगा तो नहीं ये, सूखेगा तो नहीं, लेकिन बस इसकी पत्तियाँ छोटी हो जाती हैं जाड़े में। और फिर जैसे फरवरी मार्च का महीना आएगा तो फिर इस जो इसकी पत्तियाँ हैं जो बड़ी बड़ी चौड़ी चौड़ी होने लग जाती हैं। ये देखिए, अगर आपने भी पुदीना इस तरीके से लगा रखा है तो इसको किसी शेड में रख दीजिए। शेड का मतलब कि किसी छज्जे के नीचे, बरामदे में, जैसे ऊपर से ओस ना गिरे। अगर ओस गिरेगा तो फिर ये पत्तियाँ जो है सूख जाएँगी और इस टाइम इस टाइम रहेगा जाएगा। फिर फरवरी मार्च में फिर ये रीग्रो कर लेगा, सूखेगा नहीं, मरेगा नहीं, लेकिन फरवरी मार्च में ये रीग्रो कर लेगा। और इस तरह क्या है कि मतलब अगर छज्जे के नीचे या किसी शेड में रख देंगे, अगर इसके ऊपर ओस ना पर पड़े और तो इसमें पत्तियाँ मतलब अब बनी रहेंगी, लीफ इसमें बनी रहेंगी। और ज़रूरत पड़ेगा तो आप थोड़ा बहुत इसमें से ये इस तरीके से इसको निकाल सकते हैं और इसकी चटनी वगैरह भी बना सकते हैं, मतलब अपने काम में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ऐसे आपको जाड़े में भी इसके पत्तियों का जो है फ़ायदा मिल सकता है। और अगर डायरेक्ट इसको शीत में ओस में रख देंगे तो इसी की पत्तियाँ फिर ख़त्म हो जाएँगी, बस यही कारण है। बाकी वो अजेलिया का प्लांट इसको भी रखा हुआ है ही मैंने, इसको अभी तक, इसको भी रिपोर्ट करना है, देखते हैं कब रिपोर्ट होता है ये। बस वही है, राइस हस्क का इंतज़ार कर रही हूँ, थोड़ा सा राइस हस्क मतलब वही धान की भूसी अगर मिल जाए तब इसको मैं मतलब रिपोर्ट कर दूँ, क्योंकि इसका जो soil soil बनेगा वो थोड़ा लाइट वेट का बनेगा और इसमें Garden soil वगैरह कम रहेगा, हल्का बनेगा। तो उसी का इंतज़ार कर रही हूँ, वो आ जाए तो फिर उसके बाद मैं इसको रिपोर्ट कर दूँ। बाकी सब चीज़ों का तो इंतज़ाम है मेरे पास। और बाकी ये जो है पान का प्लांट, तो इसका भी डोरमेंसी का ही आप समझ लीजिए टाइम एक तरह से चल रहा है। ये सर्दियों में जो है ये ग्रोथ धीरे कर देता है और मतलब ऐसे रहता है, फिर फरवरी मार्च आने पे फिर ये रीग्रो करने लग जाता है। ये देखिए, बाकी प्याज की लीफ देखिए इतनी बड़ी बड़ी हो गई हैं ये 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 जल्दी ही कुछ दिन में हार्वेस्ट करने के लायक हो जाएँगी। हार्वेस्ट करते जाइए, फिर इसमें से नई नई ग्रोथ होती जाती है, कहने का मतलब नई नई पत्तियाँ इसमें आती जाती हैं।
तो फ्रेंड्स, आज मैंने इतना काम कर दिया है और इसी के साथ आज की वीडियो में एंड करना चाहूँगी। उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आप लोग को पसंद आएगी। पसंद आएगी तो लाइक, शेयर, कमेंट करिएगा। मेरे चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि आने वाली वीडियो की हर नोटिफिकेशन आपके मोबाइल स्क्रीन पर आप लोगों को जल्द से जल्द मिल सके। तो इसी तरह अपने एनवायरनमेंट को क्लीन रखिए, ग्रीन बनाइए। मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ, जो ये डहेलिया का प्लांट आया था कुछ इस तरीके के पोट में आया था, ये देखिए इतना छोटा सा पॉट, इसमें कटिंग लगी हुई थी। तो ओके फ्रेंड्स, बाय बाय।